हेलो गाइज, आज हम लोग जो कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं वो IT sector की दिग्गज कंपनी है और इस पे बड़े-बड़े टारगेट्स हैं और ये स्टॉक यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा तेज़ी दिखा सकता है। डिविडेंड भर भर के देती है, ना जाने कितने लोगों को कितने पैसे बना के इस स्टॉक ने दे दिया। अभी ये स्टॉक हाल फिलहाल पे बहुत ज़्यादा तेज़ हो सकता है। जी हाँ, कंपनी धाकड़ है और कंपनी लार्ज कैप कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है। क्या क्या कहूँ इस कंपनी के बारे में, सारे शब्द कम पड़ जाएंगे। आप स्टॉक का नाम देख के सिर्फ ना भागिएगा, स्टॉक की एटलीस्ट टारगेट्स देख लीजिएगा और क्यों ये टारगेट्स आएंगे वो भी देख लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। देखिए स्टॉक का मैं चार्ट आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ। देखिए स्टॉक में जो चार्ट चार्ट नज़र आ रहा, ये स्टॉक एक अच्छा खासा अप मूवमेंट देने के बाद एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन पीरियड रहा है। अब देखिए स्टॉक ऊपर की ओर भागने की कोशिश कर रहा, तो याद रखिएगा इस स्टॉक को, ये स्टॉक 925 पे है। इसी से मिलती जुलती दूसरी कंपनी जो है, पहले मैं इसकी नाम, इसका नाम दिखा देता हूँ, इन्फोसिस लिमिटेड के बारे में बात कर रहा हूँ। अब आपने समझ गया होगा कि मैं इसके बारे में इतनी बड़ी-बड़ी बातें क्यों कर रहा था। जी हाँ, एक debt free company, large cap company, साथ ही प्रमोटर्स की तगड़ी होल्डिंग और देखिए return on capital employed, sales growth, dividend payer, क्या इस कंपनी में आ, जो वैल्यू है वो पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपये का है, स्टॉक 925 पे है। ये स्टॉक आपको डिविडेंड अच्छा खासा पे करता है। तो स्टॉक अभी स्टार्ट हुआ है, इसकी जर्नी 925 पे है। ये स्टॉक अभी बड़े टारगेट्स हैं ऊपर, लगभग वन थाउजेंड के आसपास में टारगेट दिया जा रहा है, वन थाउजेंड के आसपास में। तो आप यहाँ से इस स्टॉक पे एक रैली देख सकते हैं। सबसे पहली चीज़ कि ये स्टॉक इतना बेहतरीन है कि आपके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो पे ऐसा स्टॉक होना ही चाहिए। मैं इसका लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। ठीक है, वेब आता है और स्टॉक ऊपर ही जाता है। ठीक है, कितने सारे डिविडेंड पे पे कर दिया इस स्टॉक ने, तो डिविडेंड पेयर के तौर पे भी इस स्टॉक को देख सकते हैं। और इस स्टॉक पे आपको नज़र आएगा कि 1000 से भी ऊपर का टारगेट है, 1020 का टारगेट है। आ, तो इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा। अभी रिसेंटली इस पे आज ही अपग्रेड, अपग्रेड टारगेट आए हैं। और मैं ऐसी बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आपने जा, आप जाके देखिएगा टीसीएस दो दिनों से अच्छा खासा चल रहा, बट इन्फोसिस चला नहीं है, लेकिन अब चलने के लिए तैयार है स्टॉक। मैं आपको इसका डिविडेंड पहले दिखा देता हूं कि ये लॉन्ग टर्म बिट क्यों है, क्योंकि डिविडेंड भर भर के देता है और डिविडेंड दो बार तीन बार करके ये स्टॉक देता है। देख लीजिए अगली बार की डिविडेंड देखिए 2019 की 1 2 3, अगर तीनों को इंक्लूड किया जाए तो लगभग पच्चीस रुपये के आसपास में डिविडेंड पे किया पिछले साल। 2018 में इन्होंने कितने बार डिविडेंड पे किया, 1 2 3, तो तीन तीन बार डिविडेंड पे करता है स्टॉक। और क्या कहूँ, स्टॉक पे बड़े टारगेट्स हैं 925 पे ये स्टॉक खड़ा है 925 पे ये स्टॉक खड़ा है तो हम लोग करेंगे क्या, अगर आप इस पे पोजीशन बनाते हैं तो नीचे के तरफ इस स्टॉक पे जो सपोर्ट बनता है, सबसे पहला सपोर्ट बनता है इसका 900 पे, और अगर ये 900 का लेवल भी ब्लीच होता है तो 900 के बाद इस स्टॉक पे, जो कि मुझे अभी हाल फिलहाल पे नहीं लग रहा है कि ये स्टॉक नीचे की तरफ जाना चाहिए, बट फिर भी एक, एक, एक नीचे की तरफ 900 का एक स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस मान के आप नीचे प्ले कीजिएगा। ऊपर की ओर वो आपको 1000 एटलीस्ट 980 के आसपास तक तो ये स्टॉक दिखेगा, क्योंकि बड़े एनालिस्ट इस पे टारगेट्स दिए जा रहे हैं। देखिए, मेरा मानना है कि इस स्टॉक को हर गिरावट पे बाई कीजिए और इसे लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो पे जगह दीजिए। IT sector की एक बहुत दिग्गज company next generation digital services provide करवाने वाली क्लाइंट को अपना सारा चीज़ प्रोवाइड करवाती है, ठीक है। आ, इनके पास ग्रोथ है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, एम्प्लॉय का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, काम भी अच्छा होता है और कंपनी के बारे में बहुत डिटेल्स देने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद ही पता है इन्फोसिस कैसी कंपनी है। न जाने कितने बोनस इशू की है कंपनी ने, लोगों को करोड़पति बना दिया जिन लोगों ने इनके आईपीओ के टाइम से आज से 15 से 20 सालों के पीछे अगर इन्होंने दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया, उसे ओवरऑल कैलकुलेट करके मैंने एक वीडियो में आपको बताया था, तो करोड़ों करोड़ों के पैसे इनके बन चुके होंगे अगर वो दस हज़ार के इन्वेस्टमेंट उन्होंने कर दिया तो। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आने वाले टाइम में भी होगा, बट ये इम्पॉसिबल भी नहीं है कि नहीं होगा। 900 के लेवल पे मौजूद है, 900 सॉरी 925 पे 1000 का टारगेट है, ऊपर बड़ा नीचे बहुत छोटा एक स्टॉप लॉस मान के चलिएगा। 900 का ज़बरदस्त सपोर्ट है, तो इसके हिसाब से आप अपना डिसीजन लीजिए और अपना ट्रेडिंग रेंज तैयार कीजिए। और इस स्टॉक पे आज भी तेज़ी देखने को मिल सकती है क्योंकि बड़े टारगेट्स आज ही दिए गए हैं। वो तो मैं आपको पुराना दिखा रहा था, आज ही अब अपडेट आई है टीसीएस के बाद इन्फोसिस का। कल टीसीएस का आया था, जाके देखिए टीसीएस पे क्या हलचल हुई है, और आज इन्फोसिस पे टारगेट आए हैं तो आज इन्फोसिस की बारी है। स्टॉक भी क्वालिटी का है, लार्ज कैप स्टॉक है, डिविडेंड पेयर स्टॉक है, पोर्टफोलियो पे जगह दीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। ऐसे स्टॉक को नहीं देंगे तो किन्हें देंगे, एटलीस्ट डिविडेंड का तो एंजॉय कीजिएगा, ये तो परफेक्शन है कि डिविडेंड मिलेगा। आशा करता हूँ मैं आपको एक बेहतरीन क्वालिटी का स्टॉक आपके सामने प्रेजेंट कर पाया हूँ। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और स्टॉक पे बनने से पहले अपने स्टडी को पूरी करने के बाद इस स्टॉक पे बनिएगा, वो आपका डिसीजन होगा। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.